हेलो, नमस्कार साथियों, मैं harbirsingh स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। और अगर आप अपने राज्य में अपने आसपास कोई भी टीचिंग वैकेंसीज या कोई भी बड़ी वैकेंसीज के बारे में जानना चाहते हैं तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन पाने के लिए अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका एक छोटा सा क्लिक बहुत एनर्जी देता है। तो अभी हम बात करते हैं DSSSB से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आई है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं और आप लोग भी जरूर बताएं अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है। और इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, कल जो कर्फ्यू है उसमें सपोर्ट करें और घर से बाहर ना निकले, क्योंकि ये जो स्टेप है एक अच्छा स्टेप है, इससे बहुत फायदा देखने को मिल सकता है। तो अभी हम बात करते हैं, जैसा आप जानते हैं कि PRT का रिजल्ट आया था असिस्टेंट प्राइमरी टीचर का, जो डीओई के अंदर वैकेंसीज थी, तो उसमें अभी एक मामला देखने को मिला है। एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर के पास एक कैंडिडेट का के फादर का मैसेज आया था, तो उन्होंने बोला है कि जो, अ, आंसर की में मार्क्स थे वो काफी ज्यादा लग रहे थे, लेकिन अभी जो, अ, मतलब रिजल्ट आया है उसमें बहुत ही कम मार्क्स हो गए। इससे जो बच्चा है और वो खुद है वो सारे मतलब काफी दुखी हो चुके हैं, काफी तनाव में हैं। और उन्होंने बताया कि जो आंसर की के हिसाब से जो मार्क्स बन रहे थे, फाइनल की आई थी, उसमें 134.25 बन रहे थे, लेकिन जो अभी मार्क्स आए हैं वो 107 आए हैं। तो उन्होंने कहा है कि जो DSSSB है वो OMR सीट नहीं देता, और ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि क्या पता उस उन्होंने गलत किया है नहीं किया, और गलत होता भी है। जैसा आप जानते हैं बहुत सारे नए नए केसेस आप देखते हैं, तो वो क्यों होता है गलत, क्योंकि सबसे पहले DSSSB को OMR सीट प्रोवाइड करनी चाहिए। तो यहाँ पे उन्होंने मांग करी है कि, अ, मतलब कुछ सॉल्यूशन किया जाए। तो एडवोकेट अशोक अग्रवाल सर क्या करते हैं, हालांकि उन्होंने इस बात की जानकारी दी अभी, और होपफुली वो कुछ ना कुछ सॉल्यूशन करेंगे। और अगर आप लोगों के साथ भी कुछ ऐसा हुआ है तो आप भी जरूर बताएं। और बात आती है OMR सीट की, तो हमने भी काफी बार मांग करी है OMR सीट जरूर मिलनी चाहिए। इससे क्या होता है कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है। तो I hope advocate Ashok Agarwal sir इस तरह के मामलों पर विचार करेंगे और हम भी कोशिश करेंगे, हम भी सर से रिक्वेस्ट करेंगे। हालांकि सर ने पहले भरोसा दिलाया था कि OMR सीट मिलना कोई बड़ा इश्यू नहीं है, क्योंकि ये आपका हक है। तो देखते हैं, आप लोग भी अगर ये चाहते हैं या आप लोगों के साथ भी कुछ ऐसा हुआ तो आप जरूर बताएं। तो इस तरह की और भी अपडेट पाने के लिए हमसे जुड़ें और अपना फीडबैक जरूर दें। तो यही अपडेट है और मैं बात कर रहा था पंद्रह बट्टा उन्नीस पोस्ट की। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।